हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। और आज की वीडियो आप सभी व्यूअर्स के कमेंट्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है, जिसमें आप सभी की कुंडली एनालिसिस से जुड़े आ, कुछ सवाल हैं कि कैसे कुंडली को देखा जाना चाहिए, किन किन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, कुंडली फलादेश कैसे किया जाता है। सो kundli analysis से जुड़े कुछ बेसिक पॉइंट्स को हम आज बताएंगे, जिन्हें समझते हुए आप अपनी या किसी की भी कुंडली को एनालिसिस करेंगे तो बहुत ही सरल तरीके से, इजी तरीके से आप प्रिडिक्शन दे पाएंगे। सो आज की वीडियो में बताए गए मेथड को समझकर आप हमारे चैनल पर अपलोडेड अपलोडेड वीडियोस को देखेंगे, उसके बाद आप काफ़ी हद तक अपनी कुंडली एनालिसिस कर पाएंगे। तो आज की वीडियो को शुरू करने से पहले आ, जो भी व्यूअर्स चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मुझसे अपनी जन्म कुंडली अगर आप विश्लेषण करवाना चाहते हैं, ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी कोई भी जानकारी पाना चाहते हैं तो मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। और चैनल पर दिए गए ज्वाइन बटन को क्लिक करेंगे तो आपको इंट्रो वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जिसमें आप मुझसे मंथली मेंबरशिप के द्वारा कॉल कंसल्टेशन के थ्रू और चैट के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का इम्पॉर्टेंट टॉपिक। किसी भी कुंडली का फलादेश करते समय सबसे पहले देखना क्या ज़रूरी होता है। सबसे पहले ये देखा जाना चाहिए कि वह सही बनी हुई है या नहीं। इसके लिए सबसे पहले देखिए कि सूर्य कौन सी राशि में है। सूर्य से कुंडली की एक्यूरेसी आसानी से क्लियर हो जाती है। सूर्योदय से दो घंटे तक सूर्य लग्न में रहते हैं और हर भाव में दो दो घंटे तक सूर्य रहते हैं। सो कुंडली की एक्यूरेसी जानने के बाद बात आती है लग्न की डिग्री की, कि कहीं आपका लग्न संधि में तो नहीं। और ये चीज़ भी ज़रूरी हो जाती है देखना कि लग्न संधि में है तो फिर वो चलित कुंडली से देखा जाएगा कि दो कुंडलियों का प्रभाव आएगा या चलित कुंडली में ग्रह जिस भाव में है उस भाव के फल भी देगा। इसके बाद बात आती है कुंडली के कारक, मारक और समग्रहों को समझने की। हर ग्रह हर जन्म लग्न कुंडली में लग्न के अनुसार उस कुंडली का कारक, मारक और समग्रह बनता है। लग्न कुंडली में जो ग्रह त्रिकोण भाव का स्वामी होता है, लग्नेश का मित्र होता है, वो कुंडली का कारक ग्रह कहलाता है। इसके अपोजिट जो ग्रह छः, आठ या बारह भाव जिसे त्रिक भाव कहते हैं उसका स्वामी हो और त्रिकोण भाव की लॉर्डशिप उसे ना मिली हो और वो ग्रह लग्नेश का शत्रु हो तो वह अकारक और मारक कहलाता है। समग्रह वो होता है जो एक केंद्र भाव का स्वामी होगा होकर लग्नेश के साथ समता का रिलेशन रखता हो। सो कारक, मारक और समग्रहों की जानकारी से जुड़ी पूरी वीडियो सीरीज़ हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी। इसके बाद कुंडली के मारक और बाधक भाव को देखा जाता है और इन भावों के स्वामी ग्रहों की स्थिति किस भाव में है, कैसे वो प्लेसमेंट में है, उन सबको एनालिसिस करना जा, किया जाता है। अष्टम द्वादश थ्योरी के अनुसार कुंडली में सेकंड हाउस, सेवेंथ हाउस और ट्वेल्थ हाउस ये मारक भाव कहलाते हैं।
इसके अलावा हर लग्न कुंडली में एक भाव बाधक भाव होता है और उसका स्वामी ग्रह नॉर्मली बाधक का रोल प्ले करते हुए अपनी दशा अंतरा में अच्छे फल नहीं देता है। चर लग्न में जिसमें कि एक, चार, सात और दस नंबर की जो राशि होती है उस कुंडली में इलेवेंथ हाउस बाधक होता है और स्थिर लग्न में यानी कि दो, पाँच, आठ और ग्यारह नंबर की राशि उसमें नवम भाव बाधक होता है और द्विस्वभावी लग्न यानी तीन, छः, नौ और बारह नंबर की राशि का जो लग्न होता है उस कुंडली में सप्तम भाव बाधक बनता है। तो बाधक स्थान के स्वामी जिस स्थान में स्थित हैं, जिस भाव में स्थित है, उस भाव से रिलेटेड फलों में कमी लाते हैं, अशुभता भी कर देते हैं, उसके फल को कम करते हैं। मार्केश और बाधक स्थान के ग्रह की दशा नॉर्मली खराब फल देती है, तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना ज़रूरी है। इसके बाद बात आती है ग्रहों के कारक भाव को जानना। कुंडली का फलादेश करने के पहले हर ग्रह के कारकत्व को तो हम जानते ही हैं, इसके साथ साथ हर भाव का एक कारक ग्रह होता है। और जैसे कि फर्स्ट हाउस का जो कारक ग्रह होता है प्रथम भाव का, वो सूर्य है और फर्स्ट हाउस आपकी आपसे जुड़ा होता है, सेल्फ के बारे में बताता है, व्यक्ति की पर्सनैलिटी, उसकी हेल्थ से जुड़ा होता है। तो कहा गया है कि फर्स्ट हाउस में अगर सूर्य ऑन साइन में हो या उच्च के हो जाएं तो फिर उस व्यक्ति को फिजिकल पेन मिलता है। सो फर्स्ट हाउस से लेके ट्वेल्थ हाउस तक, एक से लेके बारह भाव तक के कोई ना कोई ग्रह उस भाव का कारक ग्रह कहलाता है। सो फर्स्ट हाउस का कारक ग्रह सूर्य है तो सेकंड हाउस का गुरु और थर्ड हाउस का मंगल, तो फोर्थ हाउस का चंद्रमा होता है, फिफ्थ हाउस का गुरु और सिक्स्थ हाउस का शनि और मंगल को कारक ग्रह माना गया है। और सेवेंथ हाउस का कारक ग्रह शुक्र है और एट्थ हाउस का कारक ग्रह शनि और नाइन्थ हाउस यानी भाग्य भाव के कारक ग्रह सूर्य और गुरु दोनों माने गए हैं। और टेंथ हाउस के कारक ग्रह सूर्य, बुध, शनि, गुरु माने गए हैं और इलेवेंथ हाउस यानी धन भाव के कारक ग्रह गुरु और ट्वेल्थ हाउस के कारक ग्रह शनि कहे गए हैं। कारको भाव नाशय की थ्योरी के अकॉर्डिंग कई बार भाव की स्थिति स्ट्रांग होते हुए भी इस भाव से संबंधित फलों में कमी हो जाती है अगर इस भाव का स्वामी इसी भाव में बैठा हो तो। इसके अलावा किसी भी कुंडली में त्रिक स्थान, त्रिकोण स्थान, केंद्र स्थान, इन सब चीज़ों को भी कंसीडर करते हुए इस ग्रह से मिलने वाले फलों को देखा जाता है। फर्स्ट, फोर्थ, सेवेंथ और टेंथ हाउस के लॉर्ड और इन स्थानों को केंद्र स्थान कहा जाता है। इनके लॉर्ड केंद्रेश कहलाते हैं। ये केंद्र स्थान में शुभ फलदायक होते हैं। फिफ्थ और नाइन्थ हाउस त्रिकोण है और ये हमेशा शुभ फल देते हैं। छः, आठ, बारह स्थान को त्रिक स्थान कहा गया है, दुस्थान कहा गया है, यहाँ यहाँ से हमेशा दुख मिलता है ऐसा माना जाता है। इन स्थानों के स्वामियों की दशा, अंतर्दशा, गोचर में अशुभ फल देखने को मिलते हैं। सिर्फ विपरीत राज्यों की कंडीशन को छोड़कर जिसमें छः, आठ या बारह का स्वामी इन्हीं भावों में स्थित हो और लग्नेश की स्थिति अच्छी हो तो उनकी दशा में विपरीत परिस्थितियों के आने के बाद राजयोग जैसे फल देखने को मिलते हैं। नॉर्मली छः, आठ, बारह के में स्थित ग्रहों को और उन ग्रहों की की दशा महादशा के मिलने वाले फल, फलों को अच्छा नहीं माना गया है। नॉर्मली वो अशुभ फल देते हैं। कुंडली में स्थित हर ग्रह की अपनी दृष्टि होती है, जिसमें सातवीं दृष्टि हर ग्रह को मिली हुई है और इसमें शनि देव की तीसरी और दसवीं दृष्टि और मंगल देव की चौथी और आठवीं दृष्टि और गुरु राहु और केतु को पांचवीं और नौवीं दृष्टि सेपरेटली मिली हुई है। सो ये ग्रह जिस भाव पर, जिस ग्रह पर अपनी दृष्टि डालते हैं उस हिसाब से अच्छा बुरा प्रभाव देते हैं। इसमें शनिदेव की दृष्टि को अच्छा नहीं माना गया है, क्रूर और पापी ग्रहों की दृष्टि को अच्छा नहीं माना गया है। शुभ ग्रह की दृष्टि यानी गुरु की दृष्टि, बृहस्पति जो देव गुरु बृहस्पति है उनकी दृष्टि अमृत में ही मानी जाती है, शुभ फल देने वाली मानी जाती है। सो दृष्टियों का एनालिसिस भी करना बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद बात आती है उस कुंडली में उच्च नीच ग्रहों की, जिसकी चर्चा हम अपने पिछली वीडियो में की थी। हर ग्रह अपनी एक राशि में उच्च और नीच का होता है और हर ग्रह की दृष्टि जिस भाव में जिस ग्रह पर पड़ती है वो उच्च की है या नीच की दृष्टि है, ये समझना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि शुभ दृष्टि का फल या शुभ ग्रह की दृष्टि का फल शुभ मिलता है और पाप ग्रह की दृष्टि का फल अशुभ मिलता है। कुंडली में लग्न की डिग्री देखना, यानी वो ग्रह संधि में तो नहीं, लग्न संधि में तो नहीं और ग्रह भी संधि में आ जाते हैं, कहीं ग्रह संधि में तो नहीं तो वो किन भावों का फल दे रहे हैं, उस ग्रह की डिग्री देखी जाती है, यानी वो ग्रह डिग्री वाइज कितना पावरफुल है और कितना कमज़ोर है। इसके साथ साथ वो ग्रह सूर्य के साथ क्लोज कंजंक्शन में आकर अस्त तो नहीं। इन सब चीज़ों को भी किसी भी इवेंट के घटने और उसके अच्छे बुरे फल देखने में इम्पोर्टेंट माना गया है। अब जितना ज़रूरी जन्म लग्न कुंडली और चंद्र कुंडली, नवमांश कुंडली और उनमें स्थित ग्रहों की डिग्री, दृष्टि, नक्षत्र, ये सब देखने ज़रूरी होते हैं, उतना ही ज़रूरी होता है ग्रहों का वर्तमान गोचर देखना। यानी जब आप कुंडली देखते हैं तो वो सभी ग्रह जो जन्म समय पर जिस भाव में बैठे हैं वो एट प्रेजेंट किस राशि में गोचर कर रहे हैं, उनकी कैसी प्लेसमेंट है, उनकी दृष्टि, उनकी डिग्री, नक्षत्र, उच्च नीचता, इन सबको समझकर प्रिडिक्शन रेडी की जानी चाहिए। बिना गोचर देखे सिर्फ और सिर्फ जन्म लग्न कुंडली के आधार पर अगर आप फलादेश करेंगे तो वो एक्यूरेट फलादेश नहीं होगा। अपनी कुंडली एनालिसिस करवाते हुए बहुत से लोगों का ये सवाल रहता है कि हमारा भाग्योदय कब होगा, तो उसके लिए ये देखना चाहिए कि कुंडली में जो भी ग्रह स्ट्रांग होता है उस ग्रह के द्वारा ही भाग्योदय संभव होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नवग्रहों में किसी व्यक्ति की आयु के बाईसवें वर्ष में सूर्य और चौबीसवें वर्ष में चंद्रमा, अट्ठाईसवें वर्ष में मंगल और बत्तीसवें वर्ष में बुध और सोलहवें वर्ष से गुरु और पच्चीसवें वर्ष से शुक्र, छत्तीसवें वर्ष से शनि और राहु बयालीसवें वर्ष से भाग्योदय करते हैं।
ग्रह कितनी पावर में कितनी अच्छी तरीके से आपको फल देंगे, उसमें राशियों की इम्पोर्टेंस होती है, भाव की इम्पोर्टेंस होती है। भाव के बारे में हम बता चुके हैं कि केंद्र, त्रिकोण, त्रिक भाव में तो देखा ही जाता है। इसके साथ साथ ग्रह अपनी राशि में है, उच्च राशि में है या मूल त्रिकोण राशि में है, उस बेसिस पे भी बहुत सी predictions तैयार होती हैं। अपनी राशि में और मूल त्रिकोण राशि में ग्रह बलवान हो जाता है, उच्च के ग्रह भी बलवान माने जाते हैं। छठवें, आठवें और बारहवें यानी त्रिक स्थान में आने वाले ग्रह निर्बल हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं। इसी तरह पाप और क्रूर ग्रह के साथ बैठे हुए भी ग्रह अपना बल खो देते हैं, अपनी पावर खो देते हैं। पाप और क्रूर ग्रहों की दृष्टि में आए ग्रह भी अपना अशुभ फल देने लगते हैं। सो ग्रहों का बलाबल समझकर ही शुभ अशुभ फल सम, समझा जाता है। कुंडली में ग्रहों का असर, साढ़े साती, शनि की ढैया का असर, ग्रहों की दृष्टि का प्रभाव, कारक का असर, दशा और गोचर के प्रभाव, इन सबको ध्यान में रखते हुए फलादेश करना चाहिए। सो ग्रहों के गोचर और दशा महादशा टेक्निक से शुभ अशुभ घटना के टाइम, इवेंट और शुभ अशुभ फल का समय भी बताया जा सकता है। सो अब तक के सभी बेसिक पॉइंट्स को चैनल पर अपलोडेड वीडियोस में हमने स्टेप बाय स्टेप बताया है, जिन्हें देखकर समझकर आप जन्म कुंडली में स्थित बारह भावों का फल समझकर ये जान सकते हैं कि इसका क्या फलादेश होगा। हमारे ऐसे बहुत से व्यूअर्स हैं जो ज्योतिष में रुचि रखते हैं और हमसे ये पूछा भी जाता है कि बहुत सी बुक्स पढ़ने के बावजूद, ज्योतिष सीखने के बावजूद भी बहुत से लोगों के लिए कुंडली देखकर उसकी प्रिडिक्शन करना एक बहुत ही सीरियस और सेंसिटिव मैटर बनता रह बना रहता है। और इसमें कोई दो राय नहीं कि ज्योतिष के जानकार होकर अगर आप फलादेश करने में थोड़ा सा भी चूक या लापरवाही करते हैं तो वो किसी भी व्यक्ति के मन को वो परेशान कर सकती। इसलिए हमेशा सोच समझकर हर तरीके से समझ कर आपको फलादेश करना चाहिए। और मेरी ओर से हमेशा ये कहा जाता है कि ज्योतिष किसी व्यक्ति विशेष की देन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक ईश्वरीय कृपा है। अगर आप इसे सही तरीके से इस विद्या को जानकर समझकर बेहतर तरीके से कुंडली एनालिसिस करते हैं तो निश्चित तौर पर अपने भविष्य में आने वाले ग्रहों के अच्छे बुरे प्रभाव को समझकर उपायों द्वारा अच्छे कर्म करते हुए अपने जीवन को भी सही दिशा निर्देश दे सकते हैं और आपके पास आने वाले उस व्यक्ति को भी अच्छे से गाइड कर सकते हैं। ज्योतिष ज्ञान के द्वारा आप ये सब चीज़ें समझ सकते हैं, जान सकते हैं। सो आप सभी व्यूवर्स इसी तरह हमारे चैनल के साथ बने रहें, वीडियोस को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें, आपका सजेशन कमेंट्स और मैसेज के द्वारा हमें देते रहें। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी जानकारी, आर्टिकल, उपाय, डेली पंचांग, इन सब के लिए, इन सबको पाने के लिए आप हमारे Facebook पेज और Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। और कुंडली विश्लेषण के लिए आप मुझसे एप्लीकेशन के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं, जिसमें आप अपनी कुंडली, वास्तु, हस्तरेखा से जुड़ा कोई भी सवाल डायरेक्ट कॉल के द्वारा जान सकते हैं। इसमें आप पाँच मिनट का कंसल्टेशन एकदम फ्री ले पाएंगे। सारे लिंक्स और कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।